AM इसका Full form होता है एम्पलीट्यूड, इसको हिंदी में आयाम कहते हैं। चलिए दोस्तों इसको और अच्छी तरह से समझ लेते हैं। गणित और भौतिकों में आयाम को कई प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है। कोई आवर्ती फलन अपने पूर्ण आवर्तकाल में जितना अधिकतम परिवर्तित होता है, प्राय उसे ही इसका आयाम कहा जाता है। इसके अलावा परिवर्ती फलनों के उच्चिष्ट और निम्निष्ट के अंतर के परिमाण को भी आयाम कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आप लोग अच्छी तरह से Full form को सीख गए होंगे। ऐसे ही Full form को सीखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल के होम पेज पर विजिट भी कर सकते हैं। धन्यवाद।